मेरे को नहीं पता कैसे बनाएंगे। तो ये पांचवा दिन है एंड uh, मैं अभी कोविड uh, हुआ है मेरे को एंड uh, इस वीडियो में कोविड के बारे में बात नहीं करने वाले हैं। इस वीडियो में गले की आवाज़ थोड़ी सी अलग आपको देखने के लिए मिलेगी, सुनने के लिए मिलेगी। एंड इस वीडियो में बात करेंगे Realme GT Master Edition के नए अपडेट के बारे में। मैंने बहुत दिनों से वीडियो नहीं बनाया है एंड uh, दो दिन पहले ही आ चुका था अपडेट, बट मैं बना नहीं पा रहा था क्योंकि कोविड हुआ है मेरे को एंड खाली मेरे को नहीं हुआ, घर में लगभग सबको हो गया है अभी। एंड uh, सबको डॉक्टर के पास लेके जाना, ये वो करना, टेस्ट रिपोर्ट्स ये सब, तो अभी वीडियो बनाना बहुत मुश्किल है, बट फिर भी मैं ट्राई कर रहा हूँ। एंड uh, अगर आप चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो इस चैनल को, इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। एंड चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ, एक चेंज लॉग तो आपको आ, जो है one seventy nine M B का ये अपडेट आया था, दो दिन पहले आया था मेरे को। मेरे को zero Realme U I three point zero का अपडेट मेरे को अभी तक नहीं आया है, ना Realme X seven Max में ना इसमें। मैंने बहुत ट्राई किया, किसी भी तरीके से मेरे को अपडेट नहीं आया। But the thing is that कि यहाँ पर चेंज लॉग में आपको जो है uh, बताता हूँ, बट uh, सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो, वो मैं आपको बता दूंगा कि मैंने क्या नोटिस किया, क्योंकि ऐसे प्राइमरी यूज़ कर रहा हूँ मैं। ये जो ये ना फैब्रिक्स है, ये मैंने एक स्किन लगा के रखी हुई है गैजेट सेल्स की तरफ से, ये फैब्रिक्स है एंड ये मेरा वॉयजर ग्रे कलर है, उसके ऊपर मैंने लगाई हुई है, बट ये full body नहीं है, ये ओनली flat back है। अगर आप लेना चाहते हो फैब्रिक्स या कोई भी accessories, link is in the description. सांस फूल रही है अपनी, माफ़ करना। एंड A09 में सिक्योरिटी पैच आपको दिसंबर का मिलता है, तो यहाँ पर दिसंबर का सिक्योरिटी पैच मिल गया आपको। एंड सिक्योरिटी लैन में आपको यहाँ पर अपडेटेड न्यू वाईफाई का जो फर्मवेयर था, फर्मवेयर था वो अपडेट उन्होंने कर दिया है फॉर वाईफाई स्टेबिलिटी। वाईफाई सिक्स का सपोर्ट मिलता है ना यहाँ पर। सिस्टम में fixed low probability when the phone for fixed a very low probability when the phone for a long time is not shut off, then camera crash issue, नहीं पता क्या है ये। Fix the problem that the connection is still displayed on the PC after PC connect feature is abnormally disconnected. जब PC के साथ कनेक्ट करते हैं, PC connect जो फीचर है इसका inbuilt GT Master Edition में, तो वो डिस्कनेक्ट करने के बाद भी वो कनेक्टेड दिखाता था, वो अभी सॉल्व हो गया। ऑडियो में fix the voice noise problem when speaker and recording are enabled at the same time during the call in special environment. तो ये इन्होंने कुछ साउंड में फिक्स किया है। एप्लीकेशन व्हाट्सएप में not being able to save picture issues, तो व्हाट्सएप में कुछ इन्होंने जो है दिक्कत थी, पिक्चर्स वगैरह सेव नहीं हो रही थी या दिखा नहीं रहा था, कोई किसी ने पिक्चर भेजा रहेगा, पिक या कुछ भेजा रहेगा, वो दिखा नहीं रहा था, तो वो उन्होंने सॉल्व किया है। बट बैटरी ड्रेनिंग या बैटरी जो बैकअप है उसके बारे में बताना चाहूँगा। तो बैटरी बैकअप मेरे को अच्छी मिल रही है विथ ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। जैसे कि मेरा फ़ोन में आप देख सकते हो यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मैं पहले यूज़ नहीं करता था GT Master Edition में, क्योंकि पहले आपको पता है कि दिक्कत बहुत ज़्यादा थी, बट अभी तो मैंने जो है यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ऑन करके, मतलब हाँ ऑन करके ही मैं यूज़ कर रहा हूँ। एंड कोविड टाइम है, बहुत एक्सटेंसिवली यूज़ हो रहा है टाइम को किल करने के लिए। बट यहाँ पर जो है बैटरी बैकअप मेरे को डिसेंट देखने के लिए मिली है, अच्छी देखने के लिए मिल रही है बैटरी बैकअप। आई थिंक आपको भी वही सेम दिख रहा होगा। बट एक जो सबसे बड़ी दिक्कत जिसके बारे में इस वीडियो में बताना चाहूँगा वो था जो four K sixty F P S वाली वीडियोस जब आप यूट्यूब में चलाते हैं वो रुक रुक के अटक अटक के चल रही थी ना। अभी एक नया दिक्कत आ गया है, अभी एक नया बग आ गया है कि जब यूट्यूब में जाके आप four K sixty F P S H D R videos को प्लेबैक करना चाहते हो फुल क्वालिटी में, बाय डिफ़ॉल्ट शायद वो सेवन ट्वेंटी पी या फोर एट्टी पी में चले, जैसे आप क्वालिटी को इंक्रीज़ करके ट्वेंटी एकदम four K sixty F P S H D R में लेके जाते हैं तो वो बाय डिफ़ॉल्ट फिर से चार सौ अस्सी में आ जा रही है वापस। तो पहले तो अटक अटक के चल रही थी, अभी वो समझ में नहीं आ रहा है कि उसमें उसमें चल ही नहीं रही है बेसिकली फोर के में। वो बाय डिफ़ॉल्ट जैसे आप क्वालिटी बढ़ाते हैं तो वो फिर से फोर फोर एट्टी में आके चल रही है वो वीडियो। तो क्या आपने ये चीज़ नोटिस करी? अगर नहीं करी होगी तो मेरे को कमेंट में बताना। एंड बैटरी बैकअप मेरे को अभी तक तो सही देखने के लिए मिली है, तो कोई दिक्कत नहीं है बैटरी बैकअप को लेके। एंड कैमरा सैंपल मैं अभी टेस्ट नहीं कर सकता हूँ इस फ़ोन के कैमरा को, क्योंकि बाहर नहीं जा पा रहा हूँ। इतना ही था। एंड आई थिंक इतना ही बताना चाहता हूँ मैं आपको इस वीडियो में। एंड आपको क्या दिक्कतें आ रही है अगर आप मेरे को कमेंट में बताओ तो मैं वो सारी चीज़ें अभी जो टेस्ट आउट कर सकता हूँ। बाकी मैंने जो है बेंच मार्किंग रन करी हुई थी, तो गीक बेंच का जो स्कोर आया है ना वो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर हिस्ट्री में चल के। तो सिंगल कोर का यहाँ पर ट्रिपल सेवन निकल के आया है, एंड मल्टी कोर जो है two six nine six, two six nine six का मल्टी कोर निकल के आया है। And N to two score तो बढ़िया आती है इसकी, five lakh five lakh twenty nine thousand यहाँ पर जो है निकल के आया है। नया वीडियो आने वाला है नए फ़ोन का, मी इलेवन आई या मी इलेवन आई का हाइपर चार्ज जो है वो मैं दोनों में से कोई एक परचेज़ कर लूँगा एंड इसके साथ कंपैरिजन आपको मिल जाएगा। तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। हंड्रेड के तक पहुँचने वाले हैं बट पहुँच नहीं पा रहे हैं। अगर मैं वीडियो देता लगातार, जो कि मैंने एक एक हफ्ता से मैं नहीं दे पा रहा हूँ क्योंकि कोविड की वजह से, तो शायद अभी तक हंड्रेड के शायद नहीं होते बट नाइन्टी नाइन के आई थिंक हो जाते। बट प्लीज़ अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तो ये चैनल हंड्रेड के तक पहुंच सकता है। एंड आपको वो नए phone Mi eleven i and hyper charge वाली वीडियो, इसके साथ कंपैरिजन वाली वीडियो आ जाएगी और उसका अनबॉक्सिंग वगैरह सब कुछ देखने के लिए मिलेगा, सब कुछ सही रहा तो। तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, इस वीडियो को लाइक डिसलाइक कर सकते हैं। एंड आई थिंक यहीं पर समाप्त करना चाहिए इस वीडियो को। मिलता हूँ नेक्स्ट वाले वीडियो में, कब I don't know but मिलता हूँ। पीस।